आंगनवाड़ी में धूम।
नमस्ते। हम सप्ताह के तीन दिन आंगनवाड़ी में छोटे समूह में बच्चों के साथ गतिविधियाँ करेंगे। सोमवार, बुधवार और शुक्रवार प्रतिदिन 45 मिनट की गतिविधियाँ होंगी, जिसमें हाजिरी, पुनरावृत्ति, बाल गीत एवं कहानी, अंक एवं अक्षर वाचन और गृह कार्य होगा। अब हम बच्चों के साथ सप्ताह में तीन दिन कौन कौन सी गतिविधियाँ करने वाले हैं, उसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं सोमवार को की जाने वाली गतिविधियों के बारे में।
हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग मैम बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद बच्चों को बोले गए शब्दों को ध्यान से सुनने और उन शब्दों को उसी क्रम में दोहराने के लिए कहें, जैसे चम्मच, कटोरी, थाली, आलू, प्याज, टमाटर, गोभी, हाथी, घोड़ा, बिल्ली, बकरी, भैंस। अब शुक्रवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में पूछें और चर्चा करें। इसके बाद हर एक बच्चे के हाथ में एक एक वस्तु दें। बच्चों को सूचना दें कि आपके हाथ में जो वस्तु दी गई है, अपनी बारी आने पर उसका नाम और उपयोग बताना है। अब बच्चों को एक छोटी चिड़ी या बाल गीत करवाएँ। इसके बाद बच्चों को बोल भाई कितने गतिविधि करवाएँ। अब चार्ट का प्रयोग करके अंक एवं संख्या वाचन करवाएँ। अंत में बच्चों का गृह कार्य चेक करें।
बुधवार को की जाने वाली गतिविधियाँ।
हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस मैम बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद बच्चों को व्यायाम करवाएँ। अब सोमवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों से पूछें और चर्चा करें। इसके बाद बच्चों का परिचय कहानी की किताब से करवाएँ, जैसे यह कहानी की किताब है, इस किताब का नाम यहाँ लिखा हुआ है, किताब का नाम पढ़ें, कहानी कहाँ से शुरू होती है, उंगली चल चलाकर वाक्य पढ़कर सुनाएँ, कहानी कहाँ पर ख़त्म होती है वह बताएँ। इसके बाद आलू मालू और कालू कहानी बच्चों को सुनाएँ।
अब कहानी और किताब के संदर्भ में बच्चों से सवाल जवाब करें। इसके बाद बच्चों को रस्सी कूद करवाएँ। अब बच्चों को शब्द वाचन करवाएँ। अंत में बच्चों को हंसता और रोता हुआ चेहरा बनाकर लाने का गृह कार्य दें।
शुक्रवार को की जाने वाली गतिविधियाँ।
हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग टीचर बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद बच्चों को सूचना अनुसार अपना चेहरा बनाने के लिए कहें, जैसे खुश, उदास, गुस्सा, रोता, हंसता, डरा हुआ चेहरा बनाओ आदि। अब बुधवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों से पूछें और चर्चा करें। इसके बाद कुछ चीज़ें ज़मीन पर रखें। रखी हुई चीज़ों का क्रम बच्चों को याद रखने के लिए कहें। अब इन चीज़ों को एक रुमाल से ढक दें। अब बच्चे को रुमाल के नीचे रखी हुई चीज़ों को क्रम अनुसार बताने के लिए कहें। इसके बाद बच्चों को अपना मनपसंद बाल गीत करके दिखाने के लिए कहें। उसके बाद बच्चों के सामने कुछ कार्ड अथवा कुछ वस्तुएँ रखें, उन्हें याद रखने के लिए कहें। अब कुछ समय के लिए आँखें बंद करके पीछे की तरफ़ घूमकर बैठने के लिए कहें। अब किसी एक वस्तु या कार्ड को गायब कर दें। अब बच्चों को टीचर की तरफ़ मुँह करने के लिए कहें। किसी एक बच्चे से पूछें कि कौन सी वस्तु गायब है। इसके बाद बच्चों को अंक एवं संख्या वाचन करवाएँ। अंत में बच्चों का गृह कार्य चेक करें।
बच्चों के साथ गतिविधि के अनुभव हमारे साथ अवश्य साझा करें। धन्यवाद।